Hello friends, welcome back to my channel. आज का व्लॉग है कि हम लोगों ने एक Bollywood theme party organise की थी अपने दोस्तों के लिए। तो ये एक फार्म हाउस है जो हैदराबाद के बाहर का है। यहाँ पे हम लोगों ने वो पार्टी अरेंज किया था। जो लीज़ा है वो दिल तो पागल है वाली मूवी की करिश्मा कपूर बनी है। और मैं, आप गेस करो कि मैं क्या बनी हूँ। मैं डी डी एल जे की सिमरन बनी हूँ। जो वो गाना है ना, जरा सा झूम लूँ मैं, उसके अंदर उसका यही लुक था। ये पूरा अरेंजमेंट मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ जो हम लोगों ने फार्म हाउस की छत पे करवाया था। और उसकी छत से जो ये व्यू है वो दिख रहा है। पार्टी थोड़ा रात को स्टार्ट हो रही है तो फिर ये व्यू वगैरह तो इतना ज़्यादा नहीं दिखेगा क्योंकि यहाँ पे तो इतनी डेकोरेशंस बाहर तो नहीं होंगी। सिर्फ ये एरिया जो अब आपको यहाँ पे दिख रहा है उस वो एरिया के अंदर पार्टी हो रही है। तो हम लोगों ने और हमारे दो फ्रेंड्स ने, उन्होंने मिलके ये पूरा पार्टी ऑर्गेनाइज़ किया है, हम चार लोगों ने मिलके। सो, अब मैं आपको पूरा दिखाऊंगी। आशीष खाई के पान बनारस वाले अमिताभ बच्चन बने हैं। उसके अलावा हम लोगों ने काफ़ी सारे प्रॉप्स भी रखे हुए थे। हम लोगों ने जो वाटर बॉटल्स हैं उसके ऊपर अपना कस्टमाइज़ कराया अपना नाम, क्योंकि जो फ्रेंड है उसका वाटर बॉटल का ही काम है। और ये प्रॉप्स हैं जो मैं आपको बोल रही थी कि हमने बहुत सारे प्रॉप्स भी रखे हुए हैं। और फिर हम लोगों ने थोड़ा फ़ोटो शूट किया जब तक कि लोग नहीं आए थे। तो सबसे पहले मेरी एक फ्रेंड I जो कि जीनत अमान बनी थी और ये हम लोगों ने कुछ फ़ोटोज़ क्लिक की। इसके अंदर आप देख सकते हो गीत भी है जब we met की। और ये सारे वो प्रॉप्स हैं कि अगर कोई कुछ नहीं बन के आया है बाई चांस तो फिर वो इस प्रॉप्स से मस्ती कर सकता है। ये धीरे धीरे से लोग आने स्टार्ट हो गए हैं और यहाँ पे काउंटर्स भी हम लोगों ने स्टार्ट करा दिए थे जैसे जैसे लोग आने स्टार्ट हुए। फिर हम लोगों ने बोला कि हम एक रील बनाएंगे तो तुम जो भी बने हो उसकी एक्टिंग करो। तो जितने भी लोग जो बन बन के आए थे उसने उन्होंने अपने उस सॉन्ग की या अपनी मूवी की एक्टिंग की और बाद में हम लोगों ने उसको एडिट कर दिया था। तो काफ़ी फ़न था। This is the customized water bottle जिस पे हम सबका नाम है, आशीष, taruna, अभिनव, नेहा। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट था, बहुत ही ऐसे मज़ा आ रहा था कि नाम वाम लिखा हुआ है। उसके बाद में ऐसे ही मैंने थोड़े से वीडियोस वगैरह शूट किए। पूरा बॉलीवुड फील देने के लिए हम लोगों ने ऐसे पोस्टर्स भी लगाए थे एक्टर एक्ट्रेसेस के। थोड़ा सा रात हो गया और लाइटिंग्स भी उतना ज़्यादा प्रॉपर नहीं आ रहा है, इसलिए मे बी अभी आपको दिख नहीं रहा। वो डी डी एल जे है और दीपिका पादुकोण है। तो इस तरह से हम लोगों ने पूरा फील देने के लिए इसको प्रॉपर बॉलीवुड पार्टी बनाया। ये भूल भुलैया का एक्टर बन के आया था तो इसने एक्टिंग की। ये भी भूल भुलैया की एक्ट्रेस बन के आई थी, नहीं ये जीनत अमान बन के आई थी actually, I am so sorry. और आशीष ने खई के पान का करके दिखाया एक्टिंग। और ये हैं हमारे शाहरुख और काजोल। ये काजोल तो नहीं है लेकिन ये शाहरुख बने हैं तो इन्होंने काजोल के साथ में ऐसे एक्टिंग किया। सब लोगों ने बहुत ही ज़्यादा फ़न किया। सबसे अच्छी चीज़ ये थी कि जो बच्चे थे उन लोगों ने भी बहुत ज़्यादा मस्ती की, बच्चों के लिए भी सब कुछ था, अरेंजमेंट्स उनके लिए भी हम लोगों ने रूम के अंदर काफ़ी सारे गेम्स रखे हुए थे ताकि वो अच्छे से खेल सकें। अब फाइनली ये वीडियो थोड़ा सा अच्छा शूट हुआ है तो आपको पूरा पोस्टर्स दिखेंगे। ये सारा हमारे फ्रेंड ने करवाया था हम लोगों के लिए, जिन्होंने हमारे साथ में पार्टी होस्ट की थी। तो हम लोगों ने फूड का सारा अरेंजमेंट वगैरह देख लिया था और उन्होंने पोस्टर्स वगैरह का और लाइटिंग का अरेंजमेंट देखा था। फूड के अंदर गोलगप्पे थे, टिक्की चाट थी, इडली थी, फ्राइड इडली और काउंटर था फ्रेश डोसे का। उसके बाद में जैसे जैसे लोग आ रहे थे वैसे वैसे वो एक्टिंग किए जा रहे थे जो वो बन के आए थे। ये एक और काजोल बन के आई थी, ये गब्बर सिंह तो बहुत ही सही था, एकदम गब्बर ही लग रहा था। उसके बाद में हम लोगों ने लाइव म्यूज़िक का भी अरेंजमेंट किया था। जो ये सिंगर है ये सच में बहुत ज़्यादा अच्छा गा रहे थे। मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊंगी कि सुनाऊंगी आपको सॉरी कि ये क्या इन्होंने गाया और कैसे गाया, बट इन्होंने जेन्युइनली बहुत ही अच्छा गाया था। ये पारो भी बहुत ही ज़्यादा सही लग रही थी और हम लोगों ने कंपटीशन भी रखा था कि जो सबसे अच्छा तैयार होके आएगा हम उसे कुछ प्राइज़ देंगे, कुछ गिफ्ट देंगे। और सच में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो गया था कि हम किसको दें और किसको नहीं दें, क्योंकि अगर आप अभी धीरे धीरे देखोगे तो लोग बहुत ही अच्छा ड्रेसअप होके आए थे, बहुत ही अच्छा। तो जो अभी आपने लड़की देखी थी वो सोनम कपूर बनी थी और ये सरकार मूवी का एक्टर बना था। बहुत ही शानदार सब लोग बन तैयार होके आए थे। किसी भी पार्टी होस्ट को यही चाहिए कि जो लोग हैं वो उनकी पार्टी के अंदर इंजॉय करें, मस्ती करें। फिर हमने देखा कि बच्चे तक इंजॉय कर रहे हैं तो हमें बहुत ही अच्छा लगा। उसके अलावा जो बड़े लोग थे वो भी डांस वांस कर रहे थे, खूब मस्ती कर रहे थे, तो काफ़ी अच्छा फ़न हुआ। और सबसे बेस्ट पार्टी ये थी कि सब लोग तैयार होके आए थे। ये राजेश खन्ना नौकर बन के आया था, तो लोग इतना बढ़िया तैयार होके आए थे, इतना एंथू दिखा रहे थे, तो इतना अच्छा लगा। और इट्स वेरी ईजी और वेरी कॉमन थीम है ये, लेकिन स्टिल सबसे हिट थीम है, मुझे ऐसा लगता है। ऑलमोस्ट हर कोई रेडी होके आया था। उसके बाद में जो एक कपल था जिसके अंदर जो वाइफ थी वो पारो बनी थी और जो हस्बैंड थे वो उसके अंदर राज, राजेश खन्ना वाले रामू बने थे, उनको हमने प्राइज़ दिया। ये मस्तानी बन के आई थी एक लड़की, उसको हमने प्राइज़ दिया। उसके बाद में एक लड़का जो गब्बर बन के आया था उसको भी हमने सोलो के लिए प्राइज़ दिया। तो एक को हमने कपल प्राइज़ दिया, दो को हमने सोलो दिया। उसके बाद इन कपल ने उस पर डांस किया, मेरी आंखों में जोरू मेरी सांसों में जोरू, और इन लोगों ने बहुत ही अच्छा डांस किया। बट मैं यहाँ पे म्यूज़िक नहीं चला सकती, अदरवाइज़ कॉपीराइट का क्लेम आ जाएगा। और इन लोगों ने बहुत ही अच्छी एक्टिंग की थी, इसलिए हमने इन लोगों को प्राइज़ दिया था। तो बस इस तरीके से हम लोगों ने एक बॉलीवुड थीम के ऊपर पार्टी ऑर्गेनाइज़ की और मैंने आपको सारा बताया कि हम लोगों ने उसमें कैसे कैसे अरेंजमेंट्स किए और क्या-क्या हम लोगों ने उसके अंदर लोगों को प्रोवाइड किया था।
सो, मैं ये ब्लॉग यहीं पे ख़त्म करती हूँ। आई होप कि आपको ये हमारा Bollywood theme party वाला ब्लॉग अच्छा लगा होगा। और आप मुझे बताओ कि आप किस तरह का कंटेंट मेरे चैनल पे और देखना चाहते हो या किस तरह के वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं। एक मैंने जो गर्ल्स की प्रॉब्लम बार्थोलिन सिस्ट का वीडियो बनाया था वो तो आप लोगों को बहुत ही अच्छा समझ में आया, तो उससे रिलेटेड वीडियोस तो ऑफकोर्स मैं बनाती ही रहूँगी। उसके अलावा भी कुछ रिक्वायरमेंट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना।